ये जो बाइक है ये है एक modified Bajaj Pulsar 200 जिसको यहाँ पे कस्टमाइज किया है Brilliant Custom Motorcycle ने। आप लोग भी इस बाइक का लुक देख सकते हैं, इसका बाइक का जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। सो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इसी बाइक के बारे में, और अगर आप सभी लोग इंटरेस्टेड होंगे इस बाइक के ऊपर तो मैंने इनका सारा का सारा Contact Details सब कुछ अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, सो चेकआउट जरूर करेगा। और आप सभी से बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ये बाइक पसंद आएगी ना तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताइएगा, पसंद नहीं आएगा तो डिसलाइक मारना और कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप सभी को ये बाइक कैसे लगी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरुआत करते हैं, let's begin the video.
तो दोस्तों आप लोग जो यहाँ बाइक देख रहे हैं यह है एक modified Bajaj Pulsar 200 जिसको कस्टमाइज किया है Brilliant Custom Motorcycle ने, और आप लोग भी इसका लुक देख सकते हैं। अगर आप सभी लोग इंटरेस्टेड हैं same to same bike customise कराने में तो मैंने इनका सारा Contact Details सब कुछ अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब आते हैं इस बाइक के ऊपर। तो आप सभी लोग इमेजिन करिए एक bajaj pulsar 200 को और इस बाइक को इमेजिन करिए, है ना कितना ज़्यादा वर्क यहाँ पे किया गया है स्पेशली इस बाइक में। अगर हम बात करें इस बाइक के ओवरऑल डिज़ाइन के बारे में तो उसको एक कैफ़े ब्रेड स्टाइल में कस्टमाइज़ किया है। इसका टायर्स आप लोग देख सकते हैं, इसका फ्यूल टैंक, इसके पीछे का फ्रेम, फ्रेम का सेटअप, ओवरऑल बाइक का कलर, मतलब सब चीज़ में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे वर्क किया गया है। मैं आपको बताता हूँ इस बाइक के एक एक चीज़ें बताऊंगा, सो आप लोग प्लीज़ ध्यान से ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले तो हम लोग बात करें इसके टायर्स के बारे में। सो आप लोग इस बाइक का टायर्स देखिए, देखिए फ्रंट एंड रियर दोनों ही टायर यहाँ पे चेंज किए गए हैं। जैसे bajaj pulsar 200 में आपको काफ़ी छोटे छोटे टायर्स देखने मिलते हैं, पर इस बाइक में दोनों ही टायर्स को काफ़ी बड़े बड़े टायर्स लगाए हैं और दोनों ही यहाँ पे ऑफ रोडिंग वाले टायर्स हैं। एक और चीज़ यहाँ पे आप लोग नोटिस कर रहे होंगे, यहाँ पे एलॉय व्हील को भी रिमूव किया गया है और एलॉय व्हील के बदले यहाँ पे आपको स्पोक रिम्स इन्होंने डेफिनेटली यहाँ पे यूज़ किया है। तो दोनों ही टायर का जो और एक ऑफ रोडिंग पर्पज़ के लिए यहाँ डिज़ाइनिंग यहाँ पे किया गया है। यहीं पे बात करें हम लोग इसके फ्रंट सस्पेंशन सेटअप के बारे में। तो यहाँ पे जो उसका फ्रंट सस्पेंशन है, यूजुअली अगर आप bajaj pulsar 200 देखेंगे उसके अंदर आपको नॉर्मल सस्पेंशन देखने मिलता है, पर इस बाइक में यहाँ पे आपको अप साइड डाउन सस्पेंशन देखने मिलता है। ये सेम तरह का सस्पेंशन आपको के टी एम ड्यूक वगैरह में दिखते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह के सस्पेंशन को अपनी बाइक में रखते हैं तो फ्रंट लुक काफ़ी ज़्यादा बोल्ड एंड बल्कि देखने में लगता है, जो कि आप लोग इस बाइक पर भी यहाँ पे क्लियरली देख पा रहे हैं कि क्या गजब का लुक इस बाइक का आ रहा है। मतलब बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग। मैंने जब इस फर्स्ट टाइम इस बाइक को देखा मुझे सच में ये बाइक बहुत ज़्यादा पसंद आई, इसलिए मैंने मुझे लगा कि क्यों नहीं ये बाइक के बारे में मैं आप लोगों से यहाँ पे एक रिव्यू दूँ। यहीं पे हम लोग बात करें इसके फ्यूल टैंक के बारे में, सो काफ़ी bold and bulky fuel tank है और देखने में लगता है एज ए CafeRacer का टूल का जो टैंक आता है सेम उसी स्टाइल में यहाँ पे इस टैंक को भी डिज़ाइन किया और ये कस्टमाइज टैंक है। और आप लोग भी इसका साइज़ देखिए, लाइन एंड लेवल देखिए, देखिए जो फ्रेम का जो बेस है उसका और फ्यूल टैंक का जो बेस है बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में है, ऐसा कुछ भी ऊपर नीचे यहाँ पे पोजीशन आपको देखने में नहीं लग रहा होगा, बिल्कुल स्ट्रेट है। आप लोग खुद इस साइड पीछे से देखिए, जो साइड पैनल है, जो फ्यूल टैंक का जो बेस है, दोनों ही बिल्कुल एकदम अलाइंड है एक दूसरे से, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे वर्क किया गया है। अगर मैं बात करूँ इसके पीछे का फ्रेम के बारे में, तो आप लोग इसका पीछे का फ्रेम भी देख सकते हैं। इसका जो पीछे का फ्रेम है वो कम्प्लीटली यहाँ पे रीडिज़ाइन किया गया है, क्योंकि bajaj pulsar में थोड़ा सा एक पर्टिकुलर एंगल में फ्रेम रहता है, तो यहाँ पे लेकिन इसका फ्रेम बिल्कुल स्ट्रेट किया गया है। और आप लोग भी देख सकते हैं ये बिल्कुल सिंगल सीटर ही बाइक है, डबल सीटर बिल्कुल ये आप लोग इसको कंफर्टेबली बैठ नहीं सकते हैं, सिंगल सीटर बाइक है। और यहीं पर हम लोग ध्यान देंगे पीछे का टायर देखिए, पीछे का टायर फ्रेम से थोड़ा बाहर निकला हुआ दिख रहा है। जैसे यूजली अगर आप लोग जो सीट का पोजीशन है वो थोड़ा सा शॉर्ट रखेंगे तो आपको ये लुक डेफिनेटली देखने मिल जाएगा। बाइक में इसका जो फ्रंट फेंडर है, रियर फेंडर है, दोनों ही कस्टमाइज़ किया गया। अगर आप ध्यान देंगे फ्रंट फेंडर में वो भी एक छोटा सा फेंडर है और पीछे का फेंडर भी आपको शॉर्ट फेंडर यहाँ पे रखा गया है। इस बाइक का सीट देखिए, सीट का कलर भी बहुत ही ज़्यादा यूनिक, बिल्कुल एक डार्क ब्राउन कलर में रखा गया है। और अगर हम लोग बात करें इसके ओवरऑल कलर के बारे में, तो इस बाइक का जो बेस कलर है वो यहाँ पे कम्प्लीटली ब्लैक कलर से है और जिसका फ्यूल टैंक है वही यहाँ पे सिर्फ एक प्योर रेड कलर से रखा गया है। और ये जो बाइक का कॉन्ट्रास्ट कलर आ रहा है ये सच में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। आप सभी लोग को इसका बाइक का कलर कैसा लगा आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस बाइक का जो एग्जॉस्ट सिस्टम है उसको भी यहाँ पे अपग्रेड किया गया है। bajaj pulsar में बिल्कुल नॉर्मल सा एग्जॉस्ट है, पर इस बाइक में कस्टमाइज एग्जॉस्ट सिस्टम लगाया गया और उसकी भी फिनिशिंग आप लोग देखिए, ऐसा नहीं है कि कोई बहुत नीचे लगा दिया बहुत ऊपर लगा दिया, बिल्कुल परफेक्ट एंगल पे इस बाइक का एग्जॉस्ट भी यहाँ पे यूज़ किया गया है। बाइक के हेडलैम्प को भी अपग्रेड किया गया है। यहाँ पे आप, आप अब आपको एक आफ्टर मार्केट हेडलैम्प देखने मिलता है। साथ साथ इसका जो हैंडल बार है वो यहाँ पे क्लिप ऑन हैंडल बार का यूज़ किया गया है। बाइक में ना बहुत सारे आपको आफ्टर मार्केट एसेसरीज भी देखने मिल जाएंगे, जैसे कि इसका हैंडल बार देखिए, फ्रंट में आपको क्लिप ऑन हैंडल बार देखने मिलता है। इसका जो टेल लैंप है वो आपको एलईडी स्ट्रिप वाला देखने मिलता है। इसका एग्जॉस्ट सिस्टम, साथ साथ इन्वर्टेड आप लोग मिरर्स देखिए, साइड मिरर्स जो हैंडल बार के बिल्कुल कॉर्नर में लगा है जो कि इन्वर्टेड है, और ये भी बाइक को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक देता है। मतलब जब इस बाइक में बैठेंगे आपको काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा लीन पोर्शन देखने मिलेगा, काफ़ी बल्कि बाइक लगेगी और रोड प्रेजेंस भी इस बाइक का बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होगा। इस बाइक का एलॉय व्हील भी अगर आप देखेंगे, इस बाइक में कोई भी एलॉय व्हील नहीं है। अगर bajaj pulsar 200 देखेंगे और इसको कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे आपको स्पोक व्हील्स देखने मिलता है। फ्रंट एंड रियर दोनों में यहाँ पे स्पोक व्हील्स का यूज़ किया गया है। बाइक में एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊँ तो आप लोग इसका ध्यान से साइड पैनल देखिए, इस साइड पैनल के अंदर इसके सारे कंपोनेंट्स वगैरह सब कुछ हिडन है। और अगर आप सभी लोग भी डिज़ाइन करते हैं अपनी बाइक को तो कोशिश करिए कि साइड पैनल के अंदर सारी चीज़ें छिप जाएं ताकि आपको वर्क काफ़ी ज़्यादा नीट हो। और आप लोग भी इस इनके बाइक का वर्क देख सकते हैं कि इस बाइक का जो वर्क है वो कितना ज़्यादा नीट एंड क्लीन है। मतलब इस बाइक का ओवरऑल वर्क मुझे बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगा, स्पेशली इसका जो टायर्स वाला लुक आ रहा है और जो उन्होंने नीट एंड क्लीन वर्क किया वो काफ़ी ज़्यादा सच में बहुत अमेजिंग है। आप सभी लोग का क्या कहना है आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग ये bajaj pulsar 200 से कुछ ना कुछ तो सीखे ही होंगे। अगर ऐसा कुछ भी आप सभी लोग ने सीखा या ये बाइक पसंद आए तो हो सके तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करिए, लेकिन दोस्तों अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा और कि आपको ये बाइक कैसी लगी, कौन सी चीज़ें आपको पसंद आई, कौन सी चीज़ें पसंद नहीं आई, आपका फीडबैक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और इस तरह के अगर आपको और भी वीडियोस देखना है तो प्लीज़ मेक श्योर करिए आप लोग मेरे चैनल में विजिट करिए, मैंने इस तरह के बहुत सारे कंटेंट डाल कर रखे हैं। सो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। थैंक्स.